दोस्तों इस समय पर आपको fame pay के बारे में बहुत ज्यादा सुनने को मिलता होगा इसके काफी सारे विज्यापन भी आपको देखने के लिए मिलते होंगे लेकिन ये fame pay क्या है क्या ये कोई credit card है क्या ये कोई debit card है क्या ये कोई bank account है क्या है fame pay इसके benefits क्या है आपको इसके वीडियो में फैम पे के बार में आप सभी को बताने वाला हूँ आई होप आप इस वीडियो को शिरू से लेकर अन तक जरूर देखेंगे नमश्कार दोस्तों मैं अभी नब स्वागत करता हूँ आप सभी को हमारे चैनल चलो सीखो में आए जानते हैं अब फैम पे बेसिकल प्रॉपर बेंक वाला सेविंग्स अकांट नहीं है जैसे कि आप SBI में HDFC बैंक में इस त्रीके का यह सेविंग से काउंट नहीं है यह सिर्फ टारगेट किया गया है टीनेजर को फैम पे ने आईऑ पसी बैंक के साथ मिलकर टाइब किया है और आपको यहाँ पर एक savings account मिल जाता है और आपको debit card भी मिलता है debit card में basically visa के साथ tie up हुआ है और visa का debit card आपको मिल जाता है लेकिन इसमें बहुत सरे benefits है जिसके बार में मैं पहले आप सभी को बता देता हूँ उसके बाद मैं आप सभी को बताऊंगा कि आप fame pay के लिए कैसे apply कर सक 11 से 20 और 35 प्लस वो लोग यहाँ पर बहुत easily 30 second में एक account खोल सकते हैं लेकिन जो लोग 21 years से लेकर 34 तक है 21 से 34 यह लोग यहाँ पर ऐसे ही account नहीं खोल सकते हैं अगर वो account खोलना चाहते हैं तो 11 से 20 के बीच जिनका account पहले से है अगर वो refer करेंगे तभी वो account खोल सकते हैं तो basically 11 से 20 years का मतलब क्या है जो बच्चे होते हैं यानि कि बच्चों को यह target किया गया है और 35 प्लस का मतलब क्या है जो parents होते हैं तो parents और बच्चों को target किया गया है 21 से 34 के बीच जो है जिसके अंदर मैं भी include होता हूँ हम लोगों को यह target नहीं किया गया है हम लोग यहाँ पर account कैसे खोल सकते हैं अगर कोई minor आकर यानि कि 11 से लेकर 20 के बीच अगर कोई है जिसके पास पहले से यह account है अगर वो हमें refer कर रहा है तो हम यहाँ पर account open कर सकते हैं यह है eligibility criteria अब इसके benefits किया है once आप यहाँ पर account खोल देते हो आपको यह जो physical card मिल जाता है इसमें यह numberless होत है जैसे कि normal debit card में लिखावा होता है तो number यहाँ पर लिखावा नहीं होगा तो अगर आपका card खो जाता है तो चोरी होने का chance नहीं होता है अगर कोई चोरी भी करेगा तो उसमें number नहीं होगा तो fraud transaction भी नहीं कर सकता है साथी साथ यहाँ पर आपको fam coins मिल जाते हैं fam coins से आपको virtual card भी मिलता है आपको physical card भी मिलता है आप online based से spending कर सकते हो और आप offline based से spending कर सकते हो आपको UPI का feature भी मिल जाता है तो UPI के जरियर भी आप payment कर सकते हो कोई भी hidden fee नहीं है यानि कि बिल्कुल free पे आपको यह card मिल जाता है अब अगर आपको fam pay में account खोलना है या फिर fam card क जाकर भी apply कर सकते हो मैं सबसे पहले आपको बता देता हूं कि आप play store पे जाकर कैसे apply कर सकते हो तो basically आपको play store पे जाना पड़ेगा वहाँ पर आपको search करना पड़ेगा fam pay सर्च करने के बाद आप खुद चेक करना इसकी जो rating है वो है 4.2 की आप इसे install करना install करने के बाद जे सबसे पहले आपसे आपका phone number मांगता है आप अपना phone number वहाँ पे डाल देना उसके बाद आपके number पे OTP आएगा OTP को वहाँ पर submit करना OTP को submit करने के बाद आपको ये account setup करने के लिए बोलता है तो basically पहले जैसे मैंने आप से भी को बताया है कि 11 से 20 के बीच और जो 35 plus years व मांगता है अगर किसी ने आपको refer किया है तो referral code वहाँ पे डाल देना उसके बाद आप submit पे click कर देना उसके बाद तुरंत वह क्या करता है आपसे कुछ details मांगता है जैसे कि आपका नाम क्या है और आपका date of birth वहाँ पे डाल देना ये जो name और date of birth है न ये debit card में प्रिंट ह के आता है उसके बाद ये आपसे आपकी location की permission मांगता है तो basically आपको वो permission देनी पड़ती है allow करनी पड़ती है allow करने के बाद जो final step होता है वो है KYC KYC में सिर्फ आपको आधार काड के details देनी पड़ती है अपना आधार नंबर वहाँ पे डाल देना और उसके साथ जो mobile नंबर link हुआ है उसके एक OTP आएगा OTP डाल देना उसके बाद आपका account तुरंत एक minute के अंदर ये अंदर create हो जाता है account create करने के बाद आप जिससे site पर check कर सकते हो यहाँ पर balance लिखा गया है यानि कि आप यहाँ पर पैसे deposit कर सकते हो पैसे deposit करने के लिए क्या करना पड़ेगा वह अगर आपको चाहिए कि एक particular limit से ज्यादा आप spend नहीं करोगे तो वहाँ पे एक limit को भी आप set कर सकते हो yearly आप maximum दो लाक रुपया का transaction ही कर सकते हो अब इस समय पर यानि कि जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ इस समय पर UPI वाला feature और एक physical card order करने के लिए जो feature है ना इन द दूसरा विकल्प चुनना पड़ेगा जो क्या है उनकी official website में जाकर आप apply कर सकते हो तो basically आपको क्या करना पड़ेगा नीचे description पर मैंने link दिया है वहाँ पर आप click करना उनकी official website पर जाना official website पर जाने के बाद वहाँ पर basically आपको दो cards देखने के लिए मिलते हैं पहला card क्य जहाँ पर आपको 99 रुपीज पे करना पड़ता है वहाँ पर आपको customize name मिल जाता है आप अपने नाम को customize कर सकते हो tap and pay वाला feature भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है साथ ही साथ आपको 2x fem coins मिल जाते हैं rewards के तौर पे और अगर मैं आप से भी को premium card के बारे में बत जाते हैं यानि कि जो stickers वगेरा होते हैं यह आप customize कर सकते हो साथ ही साथ अगर मैं आप सिवी को subscription के बारे में बताऊं तो आपको worth 3000 रुपीज के subscription भी मिल जाते हैं जैसे कि Ghana Plus हो या फिर Zomato Pro हो यह subscription आपको इस card के साथ मिल जाते हैं लेकिन इसके लिए आपको pay करना पड़ आपको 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 लिखना पड़ेगा अलग-अलग fonts होते हैं आपको चूज कर सकते हो next पे क्लिक करने के बाद वह बेसिकली आपसे आपका address मांगता है तो आप सही से अपना address वहां पे डाल देना क्यूंकि इस address पर आपका जो card हो डेलेवर होता है तो वहां पे address डालने के बाद जो final step होता है वह आपको payment करना पड़ेगा 99 रुपीज हो या फिर 299 रुपीज payment करने के बाद आपके address पर ये card आ जाता है तो यहां पर आपको physical card मिल जाता है अब सबसे बड़ा सवाल है कि आपको FEMPay इस्तमाल करना चाहिए या फिर नहीं देखे FEMPay को एक मकसद से बनाया गया है एक gap को fill करने के लिए बनाया गया है जो minors होते हैं 18 साल से कम उमर वाले बच्चे होते हैं उनको अपने parents से पैसों की जरवत होती है तो कैसे वो पैसे लेते हैं या तो उनके parents के पास जो debit card होता है उनका debit card वो इस्तमाल करते हैं वहां से वो ATM के जरीए पैसे withdraw करते हैं या फिर होता क्या है कि directly वो cash ले लेते हैं तो यह जो gap इसको fill करने के लिए Fempay को बनाया गया है क्योंकि 18 साल से कम उमर वाले जो बच्चे होते हैं उनके पास bank account नहीं होता है तो Fempay उनके लिए बहुत easily 30 seconds में ही एक account create करके दे देता है और वहां प यह वाला जो feature है इसको utilize कर सकते हो यूज कर सकते हो लेकिन ATM में जाकर cash withdraw नहीं कर सकते हो तो मेरी recommendation आप से भी को यही रहेगी कि आप Fempay को इस्तमाल कर सकते हो कोई भी दिक्कत नहीं है अगर आप बच्चे हो 11 से 20 के बीच हो या फिर अगर आप 35 प्लस हो कोई parent हो तो ध्या आपको cash दे रहे हैं तो उसको भी आप इस्तमाल कर सकते हो Fempay में आप पैसे रख सकते हो लेकिन कम से कम पैसे रखना जैसे कि 5000 रुपय हो 6000 रुपय हो इनकी customer service जो है वो तनी अच्छी नहीं है मैंने खोद इस्तमाल किया है यहाँ पर आपको call का feature नहीं मिलता है आप अच्छा initiative है आप try कर सकते हो इसमें कोई दिक्कत नहीं है ऐसा नहीं है कि आपका जो पैसा है वो चोरी हो जाएगा या कुछ होगा ऐसा नहीं है पर minimum पैसे यहाँ पर deposit करना I hope आपको इस वीडियो से Fempay के बारे में कुछ ना कुछ जानकर ही जरूर मिली है अगर आपको कोई इंटरेस्टिंग डापिक चाहिए नीचे कमेंट सेक्षिन पर जरूर बताएगा मैं उसके उपर जरूर एक वीडियो बनाऊँगा मिलता हूं अगली वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग डापिक के साथ फिलालकले वीडियो में इतना ही देखने के लिए बहुत- झाल झाल